यूपी पुलिस के अपराध पर लगाम लगाने की तमाम कोशिशों के बाद भी अपराध कम होने का नाम नहीं ले रहे। तो वहाँ बाबुराम मर्द अवस्था में पड़ा था जिसको देख कर परीजनों में हडकंप मच गया जिसके बाद परीजनों ने पुलिस को सूचना दी मोखे पर पहुची पुलिस ने बाबुराम के शव को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस का कहना है कि परीजनों की तहरीर के आधार पर कारावाई की जा रही है। जल्दार ओपियों को गिरफतार कर लिया जाएगा। आज सुचना पर रतिवा थाने को सूचना मिली की बोलाणपुर के पास सिगंदरपुर की जंगल में एक लास पड़ी है। इस सूचना पर ततकाल रतपुरा दिपुलिस वा गई है। नहीं देगा चारपाई पर एक गर्ती को गोली लगा है। और उसके सीने के बाही तरफ गोली मारी गई है। उसाथ पर ततकाल रतिपुलिस ने लास को अपने कभजे मिले के बंचायत नामा भरा और उसके बाद लास को पियम के लिए भिजवा दिया गया है। विर्तक के लड़के से तहरीर ली जा रही है और तहरीर के अधार पे ही करवाई की जाए है। अभी मुगत्मा पंजीकृत नहीं हुआ है सर। मुगत्मा भी तहरीर लिख दिये नहीं है। लिख रहा है। ततकाल मुगत्मा पंजीकृत नहीं है।